तो Microsoft Word basic to advance तो सीखना ही है, लेकिन उसे स्टार्ट कैसे करते हैं अपने कंप्यूटर के ऊपर, लैपटॉप के ऊपर, वो सबसे पहले देखते हैं।
हाय हेलो नमस्कार, मैं हूं सागर, आप देख रहे हैं gkknowledgesagar।
यहाँ पे देखिए मेरे पास है विंडोज 10 इंस्टॉल। तो, तो सबसे पहले यहाँ पे दिखाई दे रहा है स्टार्ट बटन, जिसके ऊपर मैं क्लिक कर रहा हूँ। और स्टार्ट बटन पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे प्रोग्राम हैं, वहाँ से आप Microsoft Word ढूंढ सकते हैं। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा टाइप here to search में आप यहाँ पे टाइप कीजिए विन वर्ड या वर्ड टाइप करेंगे तो भी चलेगा। वर्ड टाइप करते ही यहाँ पे वर्ड जो भी इंस्टॉल रहेगा, मेरे पास 2016 है, आपके केस में 2013, 2010, 2007 कोई भी वर्जन का रहने दो दोस्तों। यहाँ पे जो मैं Microsoft Word के ऑप्शंस बताने वाला हूँ मेरे अंदर, मेरे ऑफिस 2016 के अंदर, वही सारे ऑप्शन आपको आपके ऑफिस में मिलने वाले हैं। बस थोड़े बहुत चेंजेस है। माइक्रोसॉफ्ट 2016 में थोड़े से ऑप्शंस 2013 से ज़्यादा है, और 2019 अगर आपके पास है तो well and good, Microsoft Word 2019 में और ज़्यादा ऑप्शन है। बस आपको बस थोड़े बहुत ऑप्शंस वहाँ पे अपडेट मिलेंगे, ज़्यादा मिलेंगे, इतना ही है। बट आप कोई भी Microsoft Word पे काम कर सकते हैं, ऐसा ही मैं पढ़ाने वाला हूँ। इसलिए आपका कौन सा वर्जन है वो मैटर नहीं करेगा, क्योंकि मैं स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें बताऊंगा। और वैसे भी मैं Microsoft Word पिछले 10-12 सालों से यूज़ करते आ रहा हूँ, तो, तो मुझे अलग-अलग वर्जन में कौन-कौन सी चीज़ें हैं ये मुझे डिटेल में पता है। तो डोंट वरी अबाउट इट, मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ।
ये वीडियो पूरा नॉलेजफुल होने वाला है और ये beginners के लिए लाभदायक रहेगा। ये वीडियो को स्किप मत कीजिए, पूरा वीडियो देखिए।
तो चलिए यहाँ पे वर्ड पे क्लिक कर सकते हैं आप। दूसरा तरीका, मेरा फेवरेट तरीका मैं आपको बताऊं कि मैं Microsoft Word कैसे स्टार्ट करता हूं। मैं स्टार्ट और आर यानी रन कमांड लाता हूं, और रन कमांड विंडो और आर की प्रेस करने से आती है, यानी स्टार्ट और आर या विंडो की और आर प्रेस कीजिए कीबोर्ड पे, डायरेक्टली आपके सामने रन कमांड आ जाती है। रन कमांड के बाद आपको यहाँ पे विन वर्ड लिखना है, जो कि मैंने ऑलरेडी लिखा है, और फिर एंटर बटन प्रेस करना है। याद रखिए Microsoft Word स्टार्ट करने की रन कमांड है विन वर्ड, विदाउट स्पेस आपको ये टाइप करना है। उसके बाद एंटर करते ही Microsoft Word आपके सामने इस तरह से ओपन हो जाएगा दोस्तों, राइट। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे बताऊं कि यहाँ पे आएगा ब्लैंक डॉक्यूमेंट, और यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको रिसेंट फाइल मिलेगी। और हर एक सॉफ्टवेयर में दरअसल आप जो भी फाइल बनाते हो Microsoft Word के अंदर, वो रिसेंट फाइल्स आपको यहाँ पे लेफ्ट साइड में दिखाई देती है। वैसे Microsoft Word में भी यहाँ पे रिसेंट फाइल जो मैंने पहले बनाई है, यहाँ पे कैड नोट्स है, वर्ड आईएमपी शॉर्टकट्स है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो यहाँ पे आपको दिख रहे हैं। और मुझे यहाँ पे मिल रहा है ब्लैंक डॉक्यूमेंट, जिसमें मैं ब्लैंक डॉक्यूमेंट ले सकता हूँ। और उसके साथ ही ऊपर दिखाई दे रहा है सजेस्टेड सर्चेस कि उन्होंने कुछ आपको रेडीमेड दिए, business cards, flyers, letters, education, resumes and cover letters, मतलब आपके बायोडाटा वगैरह आपको बनाना है, तो यहाँ पे रेडीमेड चीज़ें बहुत सारी है, यहाँ से आप ले सकते हैं। अगर आप क्लिक करेंगे तो आप देख पाएंगे यहाँ पे वो थाउजेंड्स ऑफ टेम्पलेट्स लोड हो जाते हैं। इससे प्री डिफाइंड टेम्पलेट्स बोला जाता है, जो कि आप यहाँ से अलग-अलग रिज्यूमे आपको अगर बनाना है, आप अगर क्लिक करते हो तो यहाँ पे मैं क्लिक करके दिखाता हूँ, ये इस तरह का रिज्यूमे यहाँ पे रेडीमेड हो जाएगा।
और आपका यहाँ पे फोटो, फिर आपकी डिटेल्स आप भर सकते हैं, लेकिन आपको यहाँ पे क्रिएट बटन पे क्लिक करना है रेडीमेड रिज्यूमे लेने के लिए। यहाँ पे थाउजेंड्स ऑफ टेम्पलेट आपको नीचे मिलने वाले हैं, आपको जो पसंद है वो रिज्यूमे का टेम्पलेट आप ले सकते हैं। आपको ये पसंद आ रहा है क्लिक कीजिए, क्रिएट बटन पे क्लिक करेंगे तो ये लोड हो जाएगा। फिलहाल हम ये नहीं करने वाले हैं, बस मुझे आपको बताना था कि यहाँ पे टेम्पलेट्स अवेलेबल है। अब होम में हम जा रहे हैं ब्लैंक डॉक्यूमेंट, क्योंकि हम Microsoftword एकदम स्टार्टिंग से देखने वाले हैं, तो इसके लिए ब्लैंक डॉक्यूमेंट हम पहले लेंगे ना दोस्तों। सो ब्लैंक डॉक्यूमेंट आ गया। अब मैं यहाँ पे बताऊँ, ये जो ब्लिंकिंग लाइन है, बहुत सारे लोगों को इसके बारे में पता ही नहीं होता है। इस ब्लिंकिंग लाइन को कर्सर बोलते हैं, कर्सर याद रखिए, इसे कर्सर बोलते हैं। अगर मैं इसका यूज़ यहाँ पे बताऊँ तो कर्सर आपका एक टाइपिंग स्टार्टिंग पॉइंट है, आपको बहुत मदद करता है। यहाँ पे जहाँ पे आप टाइप कर रहे हो उसका लोकेशन यहाँ पे वो ब्लिंक में बताता है। अच्छा, ये कर्सर तो पता चला आपको। ये माउस पॉइंटर जो दिख रहा है आपको, क्योंकि माउस पॉइंटर जब आप पेज के ऊपर लेंगे तो माउस पॉइंटर दिखाई देगा। ध्यान से देखिए, यहाँ पे मतलब ऊपर लेके जाएंगे हेडर बार में तो माउस पॉइंटर आपको माउस पॉइंटर की तरह दिख रहा है, लेकिन पेज के ऊपर लाएंगे तो आई दिखाई देगा, आई यानी इसे बोला जाता है इंसर्शन पॉइंटर। याद रखिए, ये सिलेक्शन वगैरह के लिए यूज़ किया जाता है। पेज के ऊपर लाते ही आई दिखाई देता है, यानी कि इंसर्शन पॉइंटर, जहाँ पे आप टेक्स्ट टाइप कर सकते हो, ये आपका माउस पॉइंटर बताता है आपको इंसर्शन पॉइंटर। सो नेक्स्ट यहाँ पे Microsoftword का इंट्रोडक्शन मैं पहले बता रहा हूँ। तो मैं आपको बताऊँ कि सबसे पहले ऊपर जो आ रहा है माइक डॉक्यूमेंट वन, यहाँ पे दिख रहा है वर्ड, तो इसको डॉक्यूमेंट को नाम नहीं दिया इसलिए डॉक्यूमेंट वन बाय डिफॉल्ट नाम आता है। अगर नया डॉक्यूमेंट लेंगे तो डॉक्यूमेंट टू आएगा, थ्री आएगा, फोर आएगा। ये है टाइटल बार। टाइटल बार में आपको राइट साइड में तीन बटन मिलते हैं, जिससे क्लोज, रिस्टोर डाउन और मिनिमाइज होता है, जो कि बेसिकली सबको पता है। रिस्टोर मतलब विंडो छोटी करना, मिनिमाइज यानी कि आपको पता है डायरेक्टली मिनिमाइज हो जाएगा, एंड क्लोज मतलब यहाँ से क्लोज हो जाएगा। लेकिन क्या आपको पता है वो हम शॉर्टकट की से भी एक्सेस कर सकते हैं? नहीं तो अभी बता देता हूँ। अल्ट स्पेस आर प्रेस करेंगे तो रिस्टोर हो जाएगी विंडो, छोटी होगी। अल्ट स्पेस एक्स करोगे तो मैक्सिमाइज हो जाएगी। Alt space R restore, alt space X जो कि मैक्सिमाइज हो जाएगी। अल्ट स्पेस सी करेंगे तो क्लोज हो जाएगी।
ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक subscribe channel को कीजिए।